हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि U P U M S यानी कि जो Uttar Pradesh university of medical science है आपकी, जो कि सैफई में है, सैफई जो कि इटावा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, उसके फॉर्म निकले हुए हैं जो कि वेरियस Paramedical कोर्सेज के लिए कंडक्ट कराया जाता है एक एग्ज़ाम जिसका नाम है C P NET. C P NET जिसको हम बोलते हैं। तो इसके फॉर्म चल रहे हैं। अगर कोई आप में से कोई इच्छुक है Paramedical साइंसेस के बारे में, उसमें एडमिशन लेने के लिए कोई कोर्स करना चाहता है, बहुत सारे कोर्स हैं like G N M, A N M, B S C nursing, B opto, B M L T, physiotherapy, diploma में भी काफ़ी हैं, C T scan, X-ray, O T technician, जिसमें आप बहुत से Paramedical साइंसेस में जाके एक मेडिकल हेल्थ केयर में अपना बहुत अच्छा योगदान कर सकते हो और अच्छे से अच्छी सैलरी कमा सकते हो। तो आइए बा, बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो इसकी जो आवेदन की तिथि है वो आपकी पच्चीस जुलाई से आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं और जो लास्ट डेट है वो दस अगस्त तक है। इसका जो एग्ज़ाम होगा वो सितंबर में होगा। हालांकि ये फॉर्म जून लास्ट तक आ जाते थे, लेकिन इस बार थोड़ी वेबसाइट में कमी होने की वजह से नहीं आ पाए हैं। तो आपका जो शेड्यूल है वो एकदम क्लियर कर दिया गया है। पच्चीस जुलाई से आपकी आवेदन स्टार्ट है, दस अगस्त लास्ट डेट है और एक सितंबर को इसका एग्ज़ाम होगा। अब बात करते हैं कि इसमें कौन कौन से कोर्सेज हैं। तो कोर्सेज के बारे में आपको बता देता हूं पहले कि जो टोटल सीट्स होती हैं वो लगभग साढ़े छः सौ के आसपास होती हैं। तो पहला आपका है बी एम एल टी, इसमें साठ सीटें हैं, ये साढ़े तीन साल का होता है, तीन महीने के आपका कोर्स और छः महीने इंटर्नशिप होती है। जितने भी बैचलर कोर्स हैं लगभग छः महीने की इंटर्नशिप सभी में है, केवल ऑप्टोमेट्री को छोड़कर। ऑप्टोमेट्री में एक साल की इंटर्नशिप होती है। और दूसरा कोर्स आता है आपका बी पी टी, तीसरा बी आर I T, चौथा बी ऑप्टो। चारों में साठ साठ सीटें हैं। जो ऑप्टोमेट्री है वो चार साल का हो जाता है क्योंकि उसमें एक साल की इंटर्नशिप कर दी गई, बाकी सभी में तीन साल और छः महीने की इंटर्नशिप है। और जो बी पी टी है वो आपका साढ़े चार साल का पड़ता है क्योंकि उसमें चार साल और छः महीने इंटर्नशिप इंक्लूड करने के बाद। बी एस सी नर्सिंग की बात करें तो वो भी आपका चार साल का होता है। इसी में आपकी चार साल के अंदर ही आपकी जो ट्रेनिंग होती है वो भी हॉस्पिटल में कराई जाती है। बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल बना हुआ है जो कि कम से कम आसपास के जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, दस से बारह डिस्ट्रिक्ट लोग बहुत दूर दूर से आते हैं। और जो अभी वाइस चांसलर सर हैं डॉक्टर राजकुमार, वो भी एक न्यूरोलॉजिस्ट हैं। अब बात करते हैं बी फार्मेसी। ये कोर्स इसी साल से ऐड हुआ है। अगर आप फार्मेसी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये चार साल का, जिसमें सेमेस्टर वाइज होता है, साठ सीटें हैं।
अगला G N M, G N M तीन वर्ष का है, साठ सीटें इसमें भी हैं। ए एन एम की बात करें तो दो साल का है, इसमें पचास सीटें हैं। डी ओ टी यानी डिप्लोमा जितने लगभग बीस से तीस सीटें होती हैं सभी में। ओ टी में तीस सीटें हैं। डी ऑप्टो यानी ऑप्टोमेट्री का जो डिप्लोमा वो दो साल का बीस सीटें हैं। डी पी टी है, जैसे बी पी टी होता है उसी की उसी की तरह डिप्लोमा में डी पी टी है, दो साल का बीस सीटें हैं। डी डी टी है डायलिसिस टेक्नीशियन की, उसमें भी दो सीटें हैं, बीस सीटें हैं, दो साल का है। डी सी टी है, उसमें भी बीस सीटें हैं। आगे बात कर लेते हैं तो आपका डी एम आर आई है, ये भी दो साल का, पंद्रह सीटें हैं इसमें। डी टी सी टी है जो diploma in emergency and trauma care centre में टेक्नीशियन होते हैं, जो दो वर्ष का है, तीस सीटें हैं इसमें। और D B T blood transfusion technician होते हैं, उसमें पंद्रह सीटें हैं, दो वर्ष का है। तो टोटल आपकी छः सौ साठ सीटें होती हैं। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब आपकी इसको इसकी जो फीस है वो आपको बता देता हूँ। आप चाहें तो एप्लीकेशन डायरेक्ट जो इसकी ऑफिशियल साइट है W W W dot U P U M S dot A C dot in पे जाके या फिर C P net dot in पे लॉगिन करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद फीस सबमिट लास्ट में आपको करनी पड़ेगी। अब बता देता हूँ, अगर आपको फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में टाइप जरूर करें, आपको पूरा वीडियो बता दूंगा कि आपको कैसे क्या करना है। अब जो मेन मेन चीज़ है उसके बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें फ़ोटोग्राफ कैसी चाहिए होती है। तो फ़ोटोग्राफ आपको ये पता ही होनी चाहिए कि आपकी जो फ़ोटो है वो रिसेंटली होनी चाहिए। कोई भी एप्लीकेशन होता है उसमें सब में रिसेंटली फ़ोटो मानी जाती है। आपका जो साइज़ है वो तीस से चालीस के बी के बीच में होना चाहिए। आप अगर चश्मा पहनते हैं तो चश्मा पहनकर आपका जो फेस है वो क्लियर कट दिखना चाहिए। ऐसा आपको फॉर्मेट बनाना बनवाना है जिसमें आप नेम प्लेट लेके या फिर अपने कंप्यूटराइज्ड से भी आप अपना नाम और डेट ऑफ फोटो लिखा सकते हैं। अब बात करते हैं इसका जो सिलेबस क्या है। तो दोस्तों जो लोग साइंस से ट्वेल्थ, ये ट्वेल्थ बेस्ड एग्जाम में पहले तो आपको ये बता दूं, और जो लोग साइंस से किए हुए हैं वो पेपर वन, इसके जो पेपर होते हैं दो पेपर आते हैं। पेपर वन जो होता है वो केवल साइंस के स्टूडेंट दे सकते हैं, यानी जिनके पास ट्वेल्थ में पी सी बी या पी सी एम था वो लोग। इसमें चार ऑप्शन होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और मैथ। फिजिक्स केमिस्ट्री आपकी कंपलसरी होते हैं, मैथ और बायोलॉजी में ऑप्शनल होता है, कोई एक पे आपको सब्जेक्ट चूज करना पड़ता है। और जो लोग ट्वेल्थ आर्ट साइड से किए हैं, आर्ट साइड से या कॉमर्स से किए हैं, अदर किसी से किए हैं, तो वो लोग पेपर सेकंड देंगे आपका, जिसमें हिंदी आती है, इंग्लिश आती है, जनरल स्टडीज आती है। एग्ज़ाम का जो टाइम है वो आपका नौ बजे से साढ़े दस बजे से आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा बीच में। अब इसमें जो पेपर दिया है। पहले क्या होता था कि कोई भी पेपर आप दे सकते थे, लेकिन इस बार इन्होंने क्लियर कट कर दिया। अगर आप इंटरमीडिएट में आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी है तो आप सारे डिप्लोमा डिग्री कोर्स ले सकते हैं। अगर आपके पास मैथ है तो आप जितने भी जितने भी आपके डिप्लोमा हैं वो और बी फार्मेसी आप कर सकते हो। आर्ट्स कॉमर्स से तो ए एन एम और जी एन एम दो में से आप कोई एक जो कोर्स है वो चूज़ कर सकते हो। अब दोस्तों इसकी जो फीस है वो आपको बता दूं। पहले तो ये आरक्षण है वो आपका वही है जो हर एक एग्ज़ाम में होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। जो फीस है आपको बता दूं, काउंसलिंग फ़ीस आपकी पचास, बहुत बाद की बात है, आपको बाद में बता दूंगा। अगर आपको फॉर्म भरने में फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो कमेंट में ज़रूर टाइप करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।